दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका परीक्षा खबरी में। और आज है 13 मई 2020। महत्वपूर्ण परीक्षाओं से जुड़ी खबरें और करंट अफेयर्स देखेंगे। फिलहाल आज के करंट अफेयर्स देख लेते हैं। 13 मई है आज, और 13 मई को कोई ऐसा विशेष दिवस नहीं है जिसे आप जो है परीक्षा के लिए तैयार करें, इसलिए हम किसी खास दिवस पे चर्चा नहीं करेंगे। आज कल की डेट पे कोई ऐसा करंट अफेयर्स भी बहुत महत्वपूर्ण नहीं रहा, एक दो को छोड़कर, जो आपकी परीक्षाओं के लिए ज़रूरी हो। क्योंकि हम आपकी परीक्षा को टारगेट करके ये सीरीज़ बनाते हैं, इसलिए हम सिर्फ उन्हीं बातों पे चर्चा करते हैं जो परीक्षाओं के लिए महत्वपूर्ण हो। तमाम इवेंट्स रद्द हो गए हैं कोविड नाइन्टीन की वजह से, चाहे खेल संबंधित हो, पुरस्कार से संबंधित हो। तो इसकी वजह से बहुत ज़्यादा जो खबरें आती थी अक्सर, ये खेल में ये जीता, ये खेल में ये रिकॉर्ड बना और ये पुरस्कार यहाँ प्राप्त हुआ, ये सम्मेलन हुआ, ये सब इस समय बंद है, इसलिए इतनी खबरें बन भी नहीं रही हैं और अपने से खबरें बनाने का कोई मतलब होता नहीं है। तो 12 मई को कल रात 8 बजे संबोधन हुआ प्रधानमंत्री महोदय का, और उन्होंने 20 लाख करोड़ पैकेज की घोषणा की, जीडीपी का जो कि 10% है, ऐसा प्रधानमंत्री महोदय ने कहा कि। लेकिन आपको ये मैं बता दूं कि ये 20 लाख करोड़ का पैकेज कल ही नहीं घोषित हुआ है, ये अभी तक का टोटल है। मतलब जब से कोविड नाइन्टीन से लड़ रहे हैं 2020 में कोविड नाइन्टीन के लिए जो सरकार ने पैकेज की घोषणा की, तमाम तरह के, आरबीआई ने जो राहत पैकेज की घोषणा की थी और कल की घोषणा को मिला करके 20 लाख करोड़ पैकेज बनता है, ऐसा प्रधानमंत्री महोदय ने अपने भाषण में कहा। और ये भी साथ में कहा उसकी डिटेल्स जो वित्त मंत्री हैं, जो माननीय श्रीमती जो है सी, निर्मला सीतारमण है, वो देंगी। तो उसके लिए आज कल वेट करना पड़ेगा कि क्या डिटेल्स हैं, कहाँ ये खर्च किया जाएगा। हालांकि प्रधानमंत्री महोदय ने तो बताया कि ये जो मजदूर वर्ग है, गरीब वर्ग है और वो मध्यम वर्ग है जो टैक्स पे करता है, और हर उस व्यक्ति को जो देश को, देश के विकास में अपना योगदान देता है, युवाओं के लिए होगा, तो ऐसे ऐसे वर्गों के लिए होगा, किसानों के लिए होगा जो देश के विकास में अपना योगदान देते हैं, टैक्स पेयर्स के लिए ये जो है घोषणा की गई है। प्रधानमंत्री महोदय ने आत्मनिर्भर भारत अभियान के लिए 20 लाख करोड़ जो ये पैकेज है, आत्मनिर्भर भारत अभियान में लगाने के लिए ये खर्च करने की बात कही। आत्मनिर्भर भारत अभियान बनाने के लिए उन्होंने 5 स्तंभों की बात की, इकोनॉमी, इंफ्रास्ट्रक्चर, सिस्टम, डेमोग्राफी और डिमांड।
इकोनॉमी में यदि देखें तो एक ऐसी इकोनॉमी बनाना जो इंक्रीमेंटल चेंज नहीं बल्कि क्वांटम जंप लाए, ठीक है ना, वो बहुत तीव्र गति से आर्थिक विकास लाए, ऐसी इकोनॉमी बनाने की बात प्रधानमंत्री महोदय ने की। इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, एक ऐसा, एक ऐसी आधारभूत संरचना इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो जो आधुनिक भारत की पहचान बने। आपको पता है कि भारत को कई वस्तुओं के लिए चाइना जैसे देशों पर निर्भर रहना पड़ता है, जिसकी वजह से आर्थिक रूप से जो भारत को सशक्त होना चाहिए वैश्विक लेवल पे, वो अभी तक वास्तविक रूप से नहीं आ पाया। भारत जो, जो बल है भारत का मुख्यतः बाजार के कारण है, न कि प्रोडक्ट्स के कारण है। जिस दिन प्रोडक्ट्स के कारण हो गया उस दिन भारत आत्मनिर्भर बन जाएगा। तो वही बात कुल मिलाकर है, आत्मनिर्भर भारत बनाना है। एक ऐसा सिस्टम, सिस्टम की बात करें तो एक ऐसा सिस्टम जो बीती शताब्दी की रीति नीति जो अभी तक अपनाई गई है वो नहीं, बल्कि 21वीं सदी के सपनों को साकार करने वाली टेक्नोलॉजी को अपना करके टेक्नोलॉजी ड्राइवन व्यवस्था पर आधारित हो। ठीक है, जितनी भी महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजीज हैं, जैसे जापान वगैरह देश जिस तरह से टेक्नोलॉजी पर आधार, टेक्नोलॉजी को आधार बनाकर आगे बढ़े हैं, वही बात प्रधानमंत्री महोदय कह रहे हैं। पूरे सिस्टम में टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करना। डेमोग्राफी की बात करें तो दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी, डेमोक्रेसी भारत है, आपको पता है। उसने प्रधानमंत्री महोदय ने कहा ये हमारी ताकत है और आत्मनिर्भर भारत बनाने के लिए हमारी ऊर्जा का स्रोत है। तो इस ऊर्जा के स्रोत में जो योगदान होगा इस पैकेज का महत्वपूर्ण काम होगा। ये कोई अंतिम पैकेज नहीं है, आत्मनिर्भर भारत बनाने की ओर ये एक प्रकार से पहली सीढ़ी है और इस तरह के और भविष्य में राहत पैकेज आएंगे, ऐसा प्रधानमंत्री महोदय ने संकेत किया। इसकी डिटेल्स वित्त मंत्री देंगी, उसके बाद पता चलेगा, उसमें एक अलग वीडियो बनाएंगे। फिर चौथ पांचवी चीज़ है डिमांड। डिमांड क्या है? हमारी अर्थव्यवस्था में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है, अर्थात मांग और जो पूर्ति वक्र है, वो ताकत है जो उसे पूरी क्षमता से इस्तेमाल किए जाने की ज़रूरत है। मतलब यहीं पर मेक इन इंडिया की यहाँ पर जिक्र करना जरूरी होगा। मेक इन इंडिया में क्या होगा, भारत में डिमांड बहुत है, अगर प्रोडक्ट्स जो हम बाहर से लेते हैं यहीं बनना शुरू हो जाए तो डिमांड को यहीं पर बाजार में पूरी की जा सकती है। इससे भारत में न पूंजी, न केवल पूंजी, न सिर्फ रोजगार, बल्कि सोचिए पूंजी भी क्रिएट होगी, रोजगार भी क्रिएट होगा और अर्थ तो क्रिएट होगा ही, भारत मजबूत बनेगा, रुपया मजबूत होगा, भारत की स्थिति आर्थिक रूप से मजबूत होगी। तो देखिए, अगर सामान्य बात में करें तो ये बातें हम बहुत पहले से करते आ रहे हैं। बाबा रामदेव तो 10 साल से ही रट रहे हैं, ठीक है, स्वदेशी स्वदेशी स्वदेशी, लेकिन इस ओर कोई अभी तक ठोस कदम नहीं उठाया गया है। भारत सरकार का ये कदम, इतना बड़ा पैकेज, ये कहीं ना कहीं बूस्टअप करेगा इन जो स्टेप्स हैं उनको। और ये हमारा दायित्व तो बनता है कि हम एक नागरिक होने के नाते अपने देश के बारे में सोचें और थोड़ा सा अगर कहीं हमको कंप्रोमाइज़ या सेक्रीफाइस की भी आवश्यकता पड़े देश के लिए, वो करना जरूरी है। देश के लिए तो लोग अपने प्राणों का बलिदान कर देते हैं। अगर हम थोड़ी बहुत असुविधा असुविधा अगर हमको मिल रही है और उसके बदले हमारे देश का विकास हो रहा है, ठीक है, तो थोड़े समय की असुविधा सह लेना ज़्यादा सही रहता है। अपने देश के लिए भाई हर कोई करता है। आप अन्य कंट्री जो चाइना है उसका उदाहरण ले सकते हैं, जापान उसका उदाहरण ले सकते हैं। बहुत सेक्रीफाइसेस हुए हैं, बहुत लोगों ने किया है अपने देश के लिए, आज भी करते हैं, हमको भी करना चाहिए। और दोस्तों अब हम एसडीजी लक्ष्यों की बात करेंगे। एसडीजी लक्ष्य सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स, ठीक है, इसमें लक्ष्य हमने अलग से लगा दिया है, लेकिन जी ही ये गोल्स जो हैं इसमें हैं, सम्मिलित हैं, अर्थात सतत विकास लक्ष्य, संधारणीय विकास लक्ष्य। इसके पहले के सहस्राब्दी विकास लक्ष्य जो कि 2000 से लेकर 2015 तक संयुक्त राष्ट्र द्वारा जो अपनाया गया था, अर्थात 2000 से शुरू होकर 2015 तक जिन लक्ष्यों को प्राप्त करना था उनकी जो सीमा थी 2015 में समाप्त हो रही थी और उन्हीं को एसडीजी लक्ष्य प्रतिस्थापित करते हैं। संधारणीय सतत विकास जो लक्ष्य हैं इनको प्रतिस्थापित करते हैं। लेकिन आपको जान लेना आवश्यक है कि सहस्राब्दी विकास लक्ष्य में कुल 8 लक्ष्य थे और 18 उद्देश्य थे। इनसे संलग्न जो विशिष्ट लक्ष्य थे या जिनको आप 18 उद्देश्य कह सकते हैं ये थे। जबकि एसडीजी में कितने हैं? 17 लक्ष्य हैं और एक सौ उनहत्तर विशिष्ट लक्ष्य या उद्देश्य हैं, एसोसिएटेड गोल्स या उद्देश्य हैं, एसोसिएटेड टारगेट्स हैं 169 और 17 गोल्स हैं, 17 लक्ष्य हैं, ठीक है। और संयुक्त राष्ट्र का ये वैश्विक विकास लक्ष्य है जिसको संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपनाया है। इसको भी संयुक्त राष्ट्र महासभा ने अपनाया था, ये प्रतिस्थापित हुआ 2015 में। और अब किसको अपनाया है? एसडीजी सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को, जिसमें 17 लक्ष्य हैं, एक सौ उनहत्तर विशिष्ट लक्ष्य हैं। 2015 से लेकर 2030 के मध्य तक इनको, इन गोल्स को प्राप्त करना है।
सतत विकास की, संधारणीय विकास की हम अक्सर चर्चा करते हैं। किस तरह का विकास है, अर्थात भविष्य की जरूरतों को ध्यान में रखते हुए वर्तमान में विकास करना, संसाधनों का इस तरह से दोहन करना कि आने वाली पीढ़ी भी उसका उपयोग कर सके, ठीक है, इसको क्या कहते हैं? सतत विकास, संधारणीय विकास कहते हैं। संधारणीय विकास की सबसे पहले जो परिभाषा दी गई वो पर्यावरण व विकास पर सुझाव देने वाले ब्रंटलैंड आयोग ने सबसे पहले दी। कब? उन्नीस सौ सत्तासी में ब्रंटलैंड आयोग की जो रिपोर्ट आई उसमें धारणीय विकास या संधारणीय विकास या सतत विकास की परिभाषा, सस्टेनेबल डेवलपमेंट की परिभाषा सबसे पहले दी गई थी। फिर उन्नीस सौ बानवे में क्या होता है, एक महत्वपूर्ण घटना घटती है, अर्थात पृथ्वी सम्मेलन होता है रियो डी जेनेरियो में। वो सतत विकास पर ही केंद्रित रहता है। ये संयुक्त राष्ट्र के तत्वाधान में होता है, संयुक्त राष्ट्र जलवायु परिवर्तन शिखर सम्मेलन। फिर उसके 20 वर्ष बाद रियो प्लस ट्वेंटी दो हज़ार बारह में होता है। कहाँ पे ये होता है? फिर से रियो प्लस ट्वेंटी अर्थात रियो डी जेनेरियो में होता है। और यहीं पर संधारणीय विकास हेतु लक्ष्य बनाने की बात की जाती है, महत्वपूर्ण बात है। और ये कहा जाता है कि ये भी यहाँ पर एक बात ध्यान देने वाली बात है कि 2012 में ये निर्णय लिया जाता है कि क्योटो प्रोटोकॉल को 2020 तक जारी रखा जाए और उसके बाद क्या करना है, ये 2015 में जो पेरिस में सम्मेलन होगा कोप का, वहां पर यह निर्धारित किया जाएगा कि 2020 के बाद, क्योटो के बाद क्या किया जाएगा, ठीक है। फिर सितंबर 2015 में जो संयुक्त राष्ट्र महासभा का सम्मेलन होता है वार्षिक, उसमें एसडीजी को अपनाया जाता है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स को अपनाया जाता है। और ये शुरुआत होती है इसकी, ये आपको डेट याद रखना है, 1 जून 2016 से इन गोल्स को अचीव करने की शुरुआत हो जाती है। और इसको कब तक प्राप्त करना है, अंतिम तिथि इसकी 2030 है। अक्सर एग्जाम में पूछता है कि ये 17 लक्ष्य हैं क्या, तो 17 लक्ष्यों को आप तैयार करके रखें। इनमें से कुछ बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है जिनको आपको याद रखने की आवश्यकता है। जैसे पहला, गरीबी, नो पॉवर्टी इसका लक्ष्य है पहले का। दूसरा, भूख, खाद्य सुरक्षा, पोषण, टिकाऊ कृषि, एक प्रकार से जीरो हंगर की बात करता है जो दूसरा गोल है। तीसरा है स्वास्थ्य सुरक्षा और जीवन, good health and well being. चौथा है शिक्षा, क्वालिटी एजुकेशन की बात करता है, लक्ष्य है। पांचवा है लैंगिक समानता और महिला सशक्तिकरण की बात करता है, जेंडर इक्वलिटी की बात करता है। पांचवा स्वच्छ जल, क्लीन वाटर एंड सैनिटेशन की बात करता है।
चौ सातवां जो है ऊर्जा, अफोर्डेबल एंड क्लीन एनर्जी की बात करता है। आठवां समावेशी सतत विकास और रोजगार की बात करता है, decent work and economic growth की बात करता है। ओके, नौवां औद्योगिकरण बुनियादी ढांचे की मजबूती की बात करता है, इंडस्ट्री इनोवेशन एंड इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करता है। एग्जाम में पूछा गया था इनोवेशन किसमें है, तो आपको याद रखना चाहिए किसमें इनोवेशन है, एस डी जी 9 में इनोवेशन है। फिर 10 में क्या है, असमानता को दूर करना, रिड्यूसिंग इनइक्वलिटी। ग्यारहवां क्या है, टिकाऊ शहर और मानव बस्तियों का, जो, अ, कम लागत वाली मानव बस्तियां हैं, गुड अच्छी क्वालिटी वाली मानव बस्तियां हैं, उनका विकास, सस्टेनेबल सिटीज एंड कम्युनिटीज। फिर है स्थायी खपत और उत्पादन पैटर्न की बात करता है, जो बारहवां है। ये इतना महत्वपूर्ण है लेकिन याद रखिएगा, रिस्पॉन्सिबल कंजप्शन एंड प्रोडक्शन। तेरहवां बहुत महत्वपूर्ण है, जलवायु परिवर्तन की बात करता है। जलवायु परिवर्तन से जुड़ी जो समस्याएं हैं उनके लिए एक्शन, क्लाइमेट एक्शन की बात करता है। चौदहवां सतत विकास हेतु महासागरीय संसाधनों की बात, उनकी सुरक्षा की बात करता है, महासागरीय सागरीय अर्थात लाइफ बिलो वाटर की बात करता है, ठीक। और पंद्रहवां क्या है, जैव विविधता पारिस्थितिकी तंत्र की सुरक्षा की बात करता है, अर्थात लाइफ ऑन लैंड की बात करता है। सोलहवां न्याय की बात करता है, शांति की बात करता है, अर्थात peace, justice and strong institutions की बात करता है। सत्रहवां सतत विकास हेतु वैश्विक भागीदारी की बात करता है। तो सत्रहवां ये पार्टनरशिप की बात करता है, okay, partnership for the goals की बात करता है। ये आपको गोल्स याद रखने चाहिए, जैसे कि पिछले 2019 में पूछा था जल वाला, तो एस डी जी 6 था उसका उत्तर, आपको याद रहना चाहिए, ये महत्वपूर्ण है। और अगर आपने लर्निंग ऐप अभी तक डाउनलोड न किया हो, Unacademy लर्निंग ऐप, तो इसको डाउनलोड इंस्टॉल कर लें। यहाँ पर कोई भी विषय, किसी भी एजुकेटर को आप सर्च करेंगे, कोई टॉपिक सर्च करेंगे, आपको मिल जाएगा, आप आराम से पढ़ाई कर सकते हैं। या फिर चाहें तो Subscription लेकर के पढ़ाई कर सकते हैं। Subscription आपको एक मंथ से लेकर के 2 साल तक के उपलब्ध हैं, अर्थात एक साल एक महीने से लेकर आप 2 साल तक का एडमिशन ले सकते हैं। प्रशुल्क कुछ उसमें लगेगा, जो भी Subscription चार्जेस हैं देकर पढ़ सकते हैं। हमारा रेफरल कोड अगर आप यूज़ करते हैं, रेफरल कोड है UD10 मेरा, ये यूज़ करते हैं तो किसी भी कोर्स में आपको छूट मिल जाएगी, ठीक है। तो इसको अवश्य अगर आपको ज्वाइन करना है तो UD10 रेफरल कोड अवश्य यूज़ करिएगा, ठीक है ना।
तो 12 महीने का कोर्स में जैसे सात हज़ार रुपये आपका लग रहा है, तो 24 महीने कोर्स में उसी कोर्स में इक्यानवे सौ रुपये लगेंगे। तो आपका दो वर्ष का जो फ़ी रहेगी वो कम पड़ रही है, तो आप चाहें तो दो साल के लिए Subscription ले सकते हैं, पढ़ सकते हैं आराम से, तब तक आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा कहीं ना कहीं, ठीक है। तो UD10 आप याद रखिएगा रेफरल कोड। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।